जय श्री राम दोस्तों, आज अपन बात करने वाले हैं पोकेटली एप्लीकेशन के बारे में। अगर आपने इस एप्लीकेशन से लोन लिया है, क्या आपके घर में recovery agent आएगा, क्या आपको धमकाएगा वो आके अगर आपने इसका Repayment Nhi Kiya? जैसे सपोज करते हैं आपने इस एप्लीकेशन से लोन लिया था और आपको दो चार दिन ही हुए हैं, रीपे आप नहीं कर पाए हो, ओवरड्यू चला गया है, तो अब आपको डर है कि भाई अगर मैंने इसको रीपे नहीं करा तो आपने कहीं से केस सुन लिया, यार एक दोस्त था मेरा उसने वहाँ से लोन लिया था, तो उसने भाई रीपे नहीं किया तो उसके घर में recovery agent आ गया। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि क्या recovery agent आता है या नहीं आता है, और अगर आप इसका लोन रीपे नहीं करोगे तो क्या आप पे कोई लीगल एक्शन तो नहीं होगा, सब मैं आपको इस video में बताने वाला हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल बात करते हैं, अगर आपने पोकेटली एप्लीकेशन से लोन लिया है तो सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ भाई स्पष्ट बता देता हूँ, ये एप्लीकेशन है आरबीआई अप्रूव्ड, मतलब ये एनबीएफसी अप्रूव्ड है। अगर आपने इसका Repayment Nhi Kiya, आप जितने उम्र है, आप अठारह उन्नीस साल के हो, आपकी सिबिल अभी बनना ही स्टार्ट हुई है, और अगर आपने भाई ऐसे ही ले लिया कि भाई पाँच सौ हज़ार कहीं से चाहिए तो पोकेटली से ले लेते हैं भाई, दोस्त से उधार मांगने से अच्छा, तो भाई आपके साथ एक सीन होगा। क्या सीन होगा कि अगर आपने इसको रीपे नहीं करा तो आपकी सिबिल डाउन में चले जाएगी, और सिबिल डाउन का मतलब ये होगा कि इन फ्यूचर अगर आपको कोई बड़ा अमाउंट का लोन चाहिए रहेगा तो आपको नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले बताता हूँ, लोग क्या करते हैं कि पाँच सौ रुपये बोलेंगे, पाँच सौ रुपये में क्या सिबिल होगी, तो ये पाँच सौ रुपये में भी आपकी सिबिल डाउन कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये आपका लोन शो होगा सिबिल में कि आपने पाँच सौ का लोन लिया था और रीपे नहीं करा, इतने से अमाउंट से आपकी सिबिल डाउन हो सकती है जो आपको फ्यूचर में भाई नुकसान देगी, क्योंकि कई ज़्यादा लोग मैंने देखा ये भाई स्टूडेंट लोग इस एप्लीकेशन से लोन लेते हैं, ठीक है। तो अब आपने इसे लोन ले लिया, आप रीपे नहीं कर पाए, तो सबसे पहले तो सिबिल डाउन होगी, मैंने आपको बता दिया, ठीक है। दूसरी बात ये रहती है कि recovery agent आता है या नहीं। recovery agent से पहले आपको बता दूं कि अगर आपने इनसे सपोज करते हैं लिमिट ये प्रोवाइड करते हैं, आपको पाँच सौ रुपये की लिमिट मिली सपोज करते हैं सिर्फ पाँच सौ की, और आपने रीपे नहीं करा, ठीक है, एक महीने के बाद उसकी ड्यू डेट थी, आप रीपे नहीं कर पाए, तो आपको मैं बताऊं, आपको ये भाई एक दिन में पचास से सौ कॉल करेंगे सिर्फ फाइव हंड्रेड रुपीज़ के पीछे, क्योंकि मैंने इतनी रिसर्च करी और काफ़ी सारे मैं केसेस देखे यहाँ पे। और दूसरी चीज़ ये है कि अगर आप रीपे नहीं करोगे तो आपका कॉन्टैक्ट लिस्ट का जो सिंक होता है ना ईमेल से, वो हैक कर लेते हैं, जो कि भाई आरबीआई से सरासर खिलाफ है, लेकिन ये भाई रूल के खिलाफ जाके ये चीज़ कर रहे हैं। और क्या धमकाते हैं पता है आपको, बोलेंगे कि अगर आपने Repayment Nhi करा तो आपने जो केवाईसी के दौरान आपने एक वीडियो रिकॉर्ड करी थी ना कि हाँ भाई मैं तो पेमेंट दूंगा, और अभी आपने पेमेंट नहीं करी, तो आपकी जो इनकी बस वीडियो तो होती है, क्योंकि आप केवाईसी वेरिफिकेशन के लिए भेजते हो, एक दो दिन के बाद ही पैसे आते हैं, तो ये ब्लैकमेल करके बोलेंगे कि भाई आपके रिश्तेदारों को, आपके जितने भी रिलेटिव है, फ्रेंड्स को आपकी वीडियो भेज दूंगा, और आप हो भाई अट्ठारह उन्नीस साल के सिर्फ एक स्टूडेंट, तो आप पे इतना प्रेशर बनाया जाएगा, अगर रीपे नहीं करा तो ये कर देंगे। और अगर आप स्टूडेंट हो, आपके तो भाई एग्जाम भी चल रहे हैं, आपने सोचा कि यार दोस्त से अच्छा मांगने से एप्लीकेशन से लोन मिल रहा है ले लेते हैं, तो ये सीन भी आपके साथ हो सकता है। तो अब आप मेरे को बोलोगे तो भाई क्या करेंगे, रीपे नहीं करें? जी नहीं, मैं ये नहीं कह रहा कि रीपे मत करो, रीपे आपको करना है, लेकिन उनको आपको बताना कि आपको सेटलमेंट का बोलना है। जैसे मानते हो भाई आपके पाँच सौ रुपये का आपने लिया था, हज़ार रुपये का जितना भी लोन लिया था भाई, दस हज़ार का जितना भी लिया था, उसके बाद वो बाउंस हो जाता तो इंटरेस्ट चार्जेस भी लगेंगे, पेनल्टी चार्जेस भी लगेंगे। सबसे पहले उनको ये बताओ कि भाई मैं एक स्टूडेंट हूँ, अगर आप स्टूडेंट हो तो, जस्ट सैलरीड पर्सन हो तो बता दो कि भाई मेरी अभी सैलरी नहीं, जो भी आपका इशू है उसको आप डिस्क्राइब करिए, उनको बताइए। अगर वो आपकी बात समझते हैं तो बहुत अच्छी बात है, और उनको एक डेट बता दीजिए। मतलब डेट का मतलब कि जैसे मान लो आज भाई सात सात तारीख है तो आप बोलोगे कि भाई मैं दस तारीख को रीपे कर दूंगा, तो उनको एक डेट प्रोवाइड कर दीजिए जहां से भाई वो समझ जाएंगे कि हाँ भाई इतनी देर तक हम रीपे कर देंगे। लेकिन अगर फिर भी नहीं वो मान रहे हैं तो उनको बोलो कि भाई अगर तुम ऐसे ही मेरे को हरास करते रहोगे तो मैं रीपे नहीं करूंगा। अगर आप मेरी भी सुनो ना भाई, अगर आपके पास भी हक है। लोग क्या करते हैं, डर जाते हैं कि भाई वो डरा रहे हैं पता नहीं क्या हो जाएगा, होगा कुछ नहीं भाई, आपसे नहीं हुई ना इस बार पेमेंट, कोई बात नहीं है, डरो मत, उनको बोल दो। मैं ये नहीं कह रहा रीपे मत करो, रीपे करो, लेकिन अगर आपके भाई मैं मान जाता हूँ कोई फाइनेंशियल इशू चल रहा है, हेल्थ इशू चल रहा है, स्टूडेंट के एग्जाम्स होते हैं, काफ़ी सारे इशू होते हैं, तो उनको अपना भाई इशू डिस्क्राइब करो। अगर वो मानते हैं तो बढ़िया, नहीं मानते तो उनको बता दो कि भाई आप मेरी सिबिल तो ऊपर से डाउन कर ही रहे हो ना, मैं जानबूझकर तो अपनी सिबिल डाउन कराऊंगा नहीं, क्योंकि मुझे इन फ्यूचर में भाई कहीं से बड़ा लोन लेना हो तो मिलेगा नहीं, सिबिल बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो उनको ऐसे करके बोलो, अगर वो मानते हैं तो बढ़िया बात है। और बात करते हैं कि क्या recovery agent आता है या नहीं। मैं आपको बताऊं, काफ़ी सारे लोगों ने इधर से दस हज़ार की लिमिट ले रखी है, उसको उन्होंने पंद्रह हज़ार कर दिया, बढ़ा दिया, लेकिन अभी तक एजेंट्स उनके घर में ज़्यादा देखने को कहीं पे भी नहीं मिले हैं, मतलब मिले ही नहीं है जहाँ तक मैंने रिसर्च करा है। बट ये चीज़ है कि आपकी एप्लीकेशन भाई ये सिबिल को डाउन कर देगी एंड लीगल एक्शन की धमकियाँ भी देगी, बट लीगल एक्शन को ज़्यादा होगा नहीं, उसकी आप चिंता मत करें, ठीक है। अगर आप स्टूडेंट हो आपको धमकाया जाएगा कि पुलिस आएगी, ये सब ऐसा कुछ नहीं होता है भाई। पॉकेट लोन, कोई भी लोन एप्लीकेशन ऐसे धमका के आपको पुलिस की धमकी दे रही है तो आपको डरना नहीं है, ठीक है। धमके वगैरह से डरना नहीं है, जो भी ये लीगल का बोलेंगे उससे आपको डरना नहीं है, बस आपको डरा रहे हैं ताकि आप रीपे कर दो। लेकिन कोई भी इंसान भाई होगा वही होगा जो भाई जिसके पास पैसे पड़े हैं और Repayment नहीं कर रहा, वो कोई महान ही पुरानी होगा। अगर आपके पास पैसे पड़े हैं तो आपको रीपे कर देना चाहिए। ऐसे कोई एक दो परसेंट ही लोग होंगे जिनके पास पैसा ही पड़ा तब भी पैसे नहीं दे रहे कि भाई मैं तो सिबिल खराब करूंगा, ऐसा कोई जन नहीं होता। तो सिंपल सी बात है, मैंने आपको बता दिया, I hope आप समझ गए होंगे। एंड फिर से बोलूँगा, आपको स्ट्रेस नहीं लेना है, उनको अपना इशू डिस्क्राइब करिए, अगर मानते हो तो बढ़िया है। तो बस आज की वीडियो में इतना ही था। अभी भी आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो भाई इस एप्लीकेशन के रिलेटेड या कोई भी लोन एप्लीकेशन के रिलेटेड या कोई क्रेडिट कार्ड के रिलेटेड, तो आप मेरे को इंस्टाग्राम पे डीएम कर सकते हो, ये रहा मेरा यूजर नेम आईडी। तो बस आज की वीडियो में इतना था। अगर वीडियो अच्छी लगे तो इस वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं फिर आपको अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।